Sahitya Nidhi में सुनिए शरतचंद्र चट्टोपाध्याय जी की लिखी हुई उनकी एक प्रसिद्ध कहानी, अभागी का स्वर्ग। प्रस्तुत है कहानी। सात दिनों तक ज्वरग्रस्त रहने के बाद ठाकुरदास मुखर्जी की वृद्धा पत्नी की मृत्यु हो गई। मुखोपाध्याय महाशय अपने धान के व्यापार से काफ़ी समृद्ध थे। उनके चार पुत्र, चार पुत्रियां और पुत्र पुत्रियों के भी बच्चे, दामाद, पड़ोसियों का समूह, नौकर चाकर थे। मानो उनके यहाँ कोई उत्सव हो रहा हो। धूमधाम से निकलने वाली शव यात्रा को देखने के लिए गांव वालों की काफ़ी भीड़ इकट्ठी हो गई। लड़कियों ने रोते रोते माता के पांवों में गहरा आलता और मस्तक पर बहुत सा सिंदूर लगा दिया। बहुओं ने ललाट पर चंदन लगाकर बहुमूल्य वस्त्रों से सास की देह को ढक दिया और अपने आंचल के कोने से उनकी पदधूलि झाड़ दी। पत्र, पुष्प, गंध, माला और कलरव से मन को ये लगा ही नहीं कि यहाँ कोई शोक की घटना हुई है। ऐसा लगा जैसे बड़े घर की गृहिणी पचास वर्षों बाद पुनः एक बार नई तरह से अपने पति के घर जा रही हो। शांत मुख से वृद्ध मुखोपाध्याय अपनी चिर संगनी को अंतिम विदा देकर छिपे छिपे दोनों आंखों के आंसू पोंछकर शोकार्त कन्या और बहुओं को सांत्वना देने लगे। प्रबल हरध्वनि राम नाम सत्य है से प्रातःकालीन आकाश को गुंजित कर सारा गांव साथ साथ चल दिया। एक दूसरा प्राणी भी थोड़ी दूर से इस दल का साथी बन गया। वो थी कंगाली की माँ। वो अपनी झोपड़ी के आंगन में पैदा हुए बैंगन तोड़कर इस रास्ते से हाट जा रही थी। इस दृश्य को देखकर उसके पग हाट की ओर बढ़े ही नहीं। उसका हाट जाना रुक गया और उसके आंचल में बैंगन बंधे रह गए। आंखों से आंसू बहाती हुई वो सबके पीछे शमशान में आ उपस्थित हुई। शमशान गांव के एकांत कोने में गरुड़ नदी के तट पर था। वहाँ पहले से ही लकड़ियों का ढेर, चंदन के टुकड़े, घी, धूप, धूनी आदि उपकरण एकत्र कर दिए गए थे। कंगाली की माँ को निकट जाने का साहस नहीं हुआ, अतः वो एक ऊंचे टीले पर खड़ी होकर शुरू से अंत तक सारी अंत्येष्टि क्रिया को उत्सुक नेत्रों से देखने लगी। चौड़ी और बड़ी चिता पर जब शव रखा गया, उस समय शव के दोनों रंगे हुए पांव देखकर उसके दोनों नेत्र शीतल हो गए। उसकी इच्छा होने लगी कि दौड़कर मृतक के पांवों से एक बूंद आलता लेकर अपने मस्तक पर लगा ले। अनेक कंठों की हरिध्वनि के साथ पुत्र के हाथों में जब मंत्रपूत अग्नि लाई गई, उस समय उसके नेत्रों से झरझर पानी बरसने लगा।
वो मनी मन बारंबार कहने लगी, सौभाग्यवती माँ, तुम स्वर्ग जा रही हो, मुझे भी आशीर्वाद देती जाओ कि मैं भी इसी तरह कंगाली के हाथों अग्नि प्राप्त करूँ। लड़के के हाथ की अग्नि, यह कोई साधारण बात नहीं। पति, पुत्र, कन्या, नाती, नातिन, दास, दासी, परिजन, संपूर्ण गृहस्थी को उज्जवल करते हुए ये स्वर्गारोहण देख उसकी छाती फूलने लगी, जैसे इस सौभाग्य की वो फिर गणना ही नहीं कर सकी। सद्य प्रज्वलित चिता का अजस्र धुआं नीले रंग की छाया फेंकता हुआ घूम घूम कर आकाश में उठ रहा था। कंगाली की माँ को उसके बीच एक छोटे से रथ की आकृति जैसे स्पष्ट दिखाई दे गई। उस रथ के चारों ओर कितने ही चित्र अंकित थे। उसके शिखर पर बहुत से लता पत्र जड़े हुए थे। भीतर जैसे कोई बैठा हुआ था। उसका मुंह पहचान में नहीं आता, परंतु उसकी मांग में सिंदूर की रेखा थी और दोनों पदतल आलता अर्थात महावर से रंगे हुए थे। ऊपर देखती हुई कंगाली की माँ की दोनों आँखों से आंसुओं की धारा बह रही थी। इसी बीच एक पंद्रह सोलह वर्ष की उम्र के बालक ने उसके आंचल को खींचते हुए कहा, तू यहाँ आकर खड़ी है माँ, भात नहीं रांधेगी? चौंकते हुए पीछे मुड़कर माँ ने कहा, रांधूंगी रे। अचानक ऊपर की ओर उंगली उठाकर व्यग्र स्वर में कहा, देख देख बेटा, ब्राह्मणी माँ उस रथ पर चढ़कर स्वर्ग जा रही हैं। लड़के ने आश्चर्य से मुंह उठाकर कहा, कहाँ? फिर क्षण भर निरीक्षण करने के बाद, तू पागल हो गई है माँ, वो तो धुआं है। फिर गुस्सा होकर बोला, दोपहर का समय हो गया है, मुझे भूख नहीं लगती है क्या? पर माँ की आंखों में आंसू देखकर बोला, ब्राह्मणों की बहू मर गई है तो तू क्यों रो रही है माँ? कंगाली की माँ को अब होश आया। दूसरे के लिए शमशान में खड़े होकर इस प्रकार आंसू बहाने पर वो मनी मन लज्जित हो उठी। यही नहीं, बालक के अकल्याण की आशंका से तुरंत ही आंखें पोंछकर तनिक सावधान संयत होकर बोली, रोऊंगी किसके लिए रे? आंखों में धुआं लग गया, यही तो। हाँ, धुआं तो लग ही गया था, तू रो रही थी। माँ ने और प्रतिवाद नहीं किया। लड़के का हाथ पकड़कर घाट पर पहुंची, स्वयं भी स्नान किया और कंगाली को भी स्नान कराकर घर लौट आई। शमशान पर होने वाले संस्कार के अंतिम भाग को देखना उसके भाग्य में नहीं बदा था। संतान के नामकरण के समय माता पिता की मूर्खता पर विधाता अंतरिक्ष में बैठे हुए अधिकतर केवल हंसकर ही संतुष्ट नहीं हो जाते, तीव्र प्रतिवाद भी करते हैं। इसी से उनका संपूर्ण जीवन उनके स्वयं के नामों को ही मरण पर्यंत चिढ़ाता रहता है।
कंगाली की माँ के जीवन का इतिहास छोटा सा है, परंतु उस छोटे से कंगाली जीवन में विधाता के इस परिहास से छुटकारा पा लिया है। उसके जन्म के बाद ही उसकी माँ मर गई। पिता ने क्रुद्ध होकर उसका नाम रखा अभागी। माँ थी नहीं, पिता नदी में मछली पकड़ने घूमता रहता था, वो ना दिन देखता था ना रात। फिर भी न जाने किस प्रकार छोटी सी अभागी एक दिन कंगाली की माँ बनने के लिए बची रही। यह एक आश्चर्य की बात है। जिसके साथ विवाह हुआ उसका नाम था रसिक बाघ। कुछ दिन बाद ही वो अभागी को छोड़कर दूसरे गांव में चला गया। अभागी अपने अभाग्य एवं उस शिशुपुत्र कंगाली को लेकर गांव में ही पड़ी रही। उसका वही कंगाली आज बड़ा होकर पंद्रहवें वर्ष में पदार्पण कर रहा है। फिलहाल उसने बेत का काम सीखना आरंभ किया है। अभागी को आशा होने लगी है कि और एक वर्ष तक अपने अभाग्य के साथ जूझ लेने पर उसका दुख दूर हो जाएगा। यह दुख कैसा है, इसे जिन्होंने दिया है उनके अतिरिक्त और कोई नहीं जानता। कंगाली ने पोखर अर्थात कच्चा तालाब से हाथ मुंह धोकर लौटकर देखा, उसके भोजन की थाली के बचे भोजन को माँ एक मिट्टी के पत्र से ढककर रख रही है। आश्चर्यचकित होकर उसने पूछा, तुमने नहीं खाया माँ? बहुत देर हो गई बेटा, अब भूख नहीं रही। लड़के ने विश्वास नहीं किया, बोला, नहीं, भूख क्यों नहीं रही? कहाँ है, देखूं तो मेरी हांडी। इस छलना द्वारा वो बहुत दिनों से कंगाली को धोखा देती आ रही है। आज उसने हांडी देख कर ही छोड़ी। उसमें केवल एक ही व्यक्ति के भोजन के लिए भात था। तब वो प्रसन्न मुख से माँ की गोद में जा बैठा। इस उम्र के बालक साधारणतः इस प्रकार नहीं करते, परंतु शैशव से अक्सर बीमार रहने के कारण माँ की गोद छोड़कर उसे बाहर के संगी साथियों में हिल मिल जाने का सुयोग नहीं मिला। इसी जगह बैठकर उसे खेलने कूदने की साध मिटानी पड़ी है। एक वहाँ गले में डालकर मुंह के ऊपर मुंह रखकर कंगाली ने चकित स्वर में कहा, माँ तेरा शरीर तो गर्म है, तू क्यों धूप में खड़ी होकर मुर्दे को जलता हुआ देखने गई, फिर क्यों जाकर नहा आई? मुर्दा जलना क्या तैने? माँ ने झटपट लड़के के मुंह को हाथ से दबाते हुए कहा, छी बच्चे, मुर्दा जलना नहीं कहते, पाप होता है। सती लक्ष्मी महारानी रथ पर चढ़कर स्वर्ग गई हैं। बालक ने संदेह करते हुए कहा, तेरे पास एक ही बात है माँ, रथ पर चढ़कर भी कोई कहीं स्वर्ग जाता है? माँ बोली, मैंने तो आंखों से देखा है कंगाली, ब्राह्मणी माँ रथ के ऊपर बैठी थी, उनके रंगे हुए दोनों पाँवों को सबने अपनी आंखों से देखा है रे। सबने देखे हैं? हाँ, सभी ने देखे हैं। कंगाली माँ की छाती से चिपक कर बैठा सोचने लगा। माँ का विश्वास करना ही उसकी आदत है, विश्वास करने की ही उसने बचपन से शिक्षा पाई है। वही माँ जब कह रही है कि सबने आंखें गड़ाकर इतनी बड़ी बात को देखा, तब अविश्वास करने का फिर कोई कारण ही नहीं है।
थोड़ी देर बाद वो धीरे धीरे बोला, तब तो तू भी स्वर्ग जाएगी माँ। बिंदी की माँ उस दिन राखाल की बुआ से कह रही थी, कंगाली की माँ के समान सती लक्ष्मी दूल्हों के मोहल्ले में और कोई नहीं है। कंगाली की माँ चुप रह गई। कंगाली उसी प्रकार धीरे धीरे कहने लगा, पिता ने जब तुझे छोड़ दिया तब कितने दुख और कष्ट तुझे झेलने पड़े, फिर भी एक दिन के लिए भी पिता पर तेरा क्रोध नहीं देखा गया। तुझे आशा थी कि कंगाली के बचने पर तेरा दुख दूर हो जाएगा। हाँ माँ, तेरे ना बचने पर मैं कहाँ बचता, मैं तो बिना खाए पिए उतने दिनों में कब का मर गया होता। माँ ने लड़के को दोनों हाथों से पकड़कर छाती से चिपटा लिया। वस्तुतः अनेक प्रकार के परामर्श देने वाले लोगों का अभाव न होते हुए भी सहायता करने वाला व्यक्ति उन दिनों कोई नहीं मिल पाया था। यही नहीं, और भी बहुत उपद्रव उसके साथ किया गया था। उन बातों को स्मरण कर अभागी के आंखों से पानी बहने लगा। लड़का अपने हाथ से इन्हें पोंछता हुआ बोला, कांथरी बिछा दूँ माँ, सोएगी? माँ चुप रही। कंगाली ने चटाई बिछाई, कांथरी बिछाई, माचे के ऊपर से तकिया उठाकर रख दिया। फिर उसे बिछौने की ओर खींच कर ले जाने लगा तो माँ बोली, कंगाली, आज तुझे काम पर जाने की ज़रूरत नहीं। काम काज न करने का प्रस्ताव कंगाली को बहुत अच्छा लगा, परंतु बोला, जलपान के दो पैसे फिर वो नहीं देगा माँ। ना दे, आ तुझे कथा सुनाऊं। और नहीं लुभाना पड़ा। कंगाली उसी क्षण माँ की छाती से लगकर लेटते हुए बोला, तो अब कह, राजपुत्र कोतवाल का पुत्र और वो पक्षीराज घोड़ा। अभागी ने राजपुत्र, कोतवाल के पुत्र और पक्षीराज घोड़े की बात से कहानी आरंभ की। ये सब उसकी दूसरों से बहुत दिनों की सुनी एवं कितनी ही बार कही हुई कथाएं थीं, परंतु कुछ देर बाद ही कहाँ गया उसका राजपुत्र और कहाँ गया उसका कोतवाल का पुत्र। उसने इस प्रकार उपकथा आरंभ की कि जो उसने दूसरों से नहीं सीखी थी, स्वयं की रचना थी। उसका स्वर जितना बढ़ने लगा, उष्ण रक्त स्रोत उतने ही द्रुत वेग से मस्तिष्क में बहने लगा। उतनी ही वो जैसे नई नई उपकथाओं के इंद्रजाल की रचना करने लगी। उनका विराम नहीं था, विच्छेद नहीं था। कंगाली की छोटी सी देह बार बार रोमांचित होने लगी। भय, विस्मय और पुलक से वो जोर से माँ के गले को पकड़कर उसकी छाती में जैसे समा जाने की कोशिश करने लगा। बाहर दिन ढल चुका था। सूर्य अस्ताचल को चले गए। संध्या की म्लान छाया प्रगाढ़ होती हुई चराचर को व्याप्त कर उठी, परंतु घर के भीतर आज फिर दीपक नहीं जला। गृहस्थी का शेष कर्तव्य पूरा करने के लिए कोई उठा नहीं। निविड़ अंधकार में केवल रुग्ण माता का अबोध गुंजन निस्तब्ध पुत्र के कानों में सुधा वर्षण करता हुआ चलने लगा।
वो उसी शमशान और शमशान की कहानी थी। वही रथ, वही दोनों रंगे हुए पाँव, वही उसका स्वर्ग जाना। किस प्रकार शोकार्त पति ने अंतिम पदधूलि देकर रोते हुए विदा दी। किस प्रकार हरिध्वनि करते हुए लड़के माता को ढोते हुए ले गए। उसके पश्चात संतान के हाथ की अग्नि। वो अग्नि केवल अग्नि ही नहीं, कंगाली वो तो साक्षात हरि स्वरूप थी। उसका आकाश तक उठा हुआ धुआं धुआं नहीं था बच्चे, वो तो स्वर्ग का रथ था। कंगाली चरण, मेरे बेटे, क्या माँ? तेरे हाथों की अग्नि यदि पालूं बेटे तो ब्राह्मणी माँ की भांति मैं भी स्वर्ग जा सकूंगी। कंगाली ने अस्फुट स्वर में केवल ये कहा, जा, ऐसा नहीं कहते। माँ उस बात को शायद सुन भी नहीं सकी। उष्ण निश्वास छोड़कर कहने लगी, छोटी जात की होने पर भी तब कोई घृणा नहीं कर सकेगा, दुखी होने पर भी कोई रोक कर नहीं रख सकेगा। आह, लड़के के हाथ की अग्नि रथ को तो आना ही पड़ेगा। लड़के ने मुंह के ऊपर मुंह रखकर भर्राए कंठ से कहा, ऐसा मत कहो माँ, मुझे बड़ा डर लगता है। माँ ने कहा, और देख कंगाली, तेरे पिता को एक बार पकड़ लाऊंगी, वैसे ही अपने गांव की धूल मस्तक पर देकर वे मुझे विदा करेंगे, वैसे ही पाँवों में आलता, माथे पर सिंदूर देकर। परंतु कौन उसे देगा? तू देगा न रे कंगाली, तू मेरा लड़का है, तू ही मेरी लड़की है, तू ही मेरा सर्वत्र है। कहते कहते उसने लड़के को कसकर छाती से चिपटा लिया। अभागी के जीवन नाटक का अंतिम अंक समाप्त हो चला है, जिसका विस्तार अधिक नहीं, सामान्य ही है। जान पड़ता है तीस वर्ष ही अब तक पार हुए होंगे या ना हुए होंगे। अंत भी हुआ उसी प्रकार सामान्य भाव से। गांव में कविराज नहीं थे, दूसरे गांव में उनका निवास था। कंगाली जाकर रोया धोया, हाथ पांव जोड़े, अंत में लोटा गिरवी रखकर उन्हें एक रुपए की प्रणामी अर्थात सलामी दी। उस सब का कितना आयोजन करना पड़ा। खरल, मधु, अदरक का सत्व, तुलसी के पत्तों का रस। कंगाली की माँ ने लड़के से नाराज़ होकर कहा, क्यों तू मुझे बिना बताए लोटा गिरवी रखने चला गया बच्चे? हाथ झुकाकर कई गोलियां लेकर उन्हें माथे में लगाकर फेंकते हुए उसने कहा, अच्छी होंगी तो वैसे ही हो जाऊंगी। बागदी दूल्हों के घर में अब भी कोई औषधि खाने से नहीं बचता। दो तीन दिन इसी प्रकार बीत गए। पड़ोसी खबर पाकर देखने के लिए आए। वे जो घरेलू नुस्खे जानते थे, हिरन के सींग का घिसा हुआ पानी, गिट्टी कौड़ी जलाकर शहद में मिलाकर चटा देना इत्यादि, बिना खर्चे की औषधियों को बता सब अपने काम से चले गए। बालक कंगाली घबरा उठा। माँ ने उसे गोद में खींचते हुए कहा, कविराज की गोलियों में कुछ नहीं होता बेटे, और उन लोगों की औषधियों से क्या काम चलेगा, मैं ऐसे ही अच्छी हो जाऊंगी।
कंगाली ने रोते हुए कहा, तुमने गोलियां खाई नहीं माँ, चूल्हे में फेंक दी, ऐसे क्या कोई अच्छा होता है? मैं ऐसे ही अच्छी हो जाऊंगी। अच्छा देख, तू थोड़ा सा भात वात बनाकर खा ले, मैं भी देखूंगी। कंगाली पहली बार अनभ्यस्त हाथों से भात रांधने लगा। ना तो वो माढ़ी निकाल सका, ना अच्छी तरह पसा ही सका। चूल्हा उससे जलता नहीं, उसमें पानी गिर पड़ने से धुआं होता है। भात पसाते समय चारों ओर गिर पड़ता है। माँ के नेत्र छलछला आए। उसने स्वयं एक बार उठने की चेष्टा की, परंतु माथा सीधा न कर सकी, खाट पर ही लुढ़क गई। खाना बन जाने पर बालक को पास बुलाकर किस प्रकार क्या करना होता है, इसका विधिवत उपदेश करते समय उसका क्षीण कंठ अवरुद्ध हो गया। आंखों से जल की अविरल धारा बहने लगी। गांव का ईश्वर नाई नाड़ी देखना जानता था। दूसरे दिन सवेरे उसने नाड़ी देखकर उसी के सामने मुंह को गंभीर बना लिया। कंगाली की माँ ने इसका अर्थ समझा, परंतु उसे भय भी नहीं लगा। सब लोगों के चले जाने पर उसने लड़के से कहा, इस बार एक बार उन्हें बुलाकर ला सकता है बेटे? किसे माँ? उन्हीं को रे, उस गांव जो चले गए हैं। कंगाली ने समझते हुए भी पूछा, पिता को? अभागी चुप रह गई। कंगाली बोला, वे आएंगे क्या माँ? अभागी को स्वयं भी पूरा संदेह था, तो भी धीरे धीरे कहा, जाकर कहना माँ केवल आपके पाँवों की धूली चाहती है। वो उसी समय जाने को तैयार हो गया। तब उसका हाथ पकड़कर वो बोली, थोड़ा सा रोना धोना बेटे, कहना माँ जा रही है। कुछ ठहर कर बोली, लौटते समय नाइन भाभी से थोड़ा सा आलता ले आना कंगाली, मेरा नाम लेते ही वो दे देगी, मुझे बहुत प्यार करती है। प्यार उसे बहुत सी करती हैं। ज्वर होने की अवधि से माँ के मुख से इन कई वस्तुओं की बातें इतनी बार इतनी प्रकार से सुनी हैं कि वो वहाँ से रोता हुआ अपनी यात्रा पर चल दिया। दूसरे दिन रसिक दूल्हे समयानुसार जब आ उपस्थित हुआ, उस समय अभागी को जरा भी होश नहीं था। मुंह पर मृत्यु की छाया पड़ रही थी। आंखों की दृष्टि इस संसार के कार्य को त्याग कर किसी अनजाने देश में चली गई थी। कंगाली ने रोकर कहा, अरे माँ, पिता आए हैं, पाँव की धूली लोगी ना? माँ शायद समझी, शायद नहीं समझी। शायद गहराई तक संचित उसकी वासना ने संस्कार की भांति उसकी दबी हुई चेतना पर आघात पहुंचाया। इस मृत्यु पथ के यात्री ने अपनी विवश भुजाओं को शैया से बाहर बढ़ाकर हाथ झुका दिए। रसिक हतप्रभ खड़ा रहा। पृथ्वी पर उसकी पद धूलि का कोई प्रयोजन है? इसे भी कोई चाह सकता है? ये उसकी कल्पना से परे था। बिंदो की बुआ खड़ी हो गई थी। उसने कहा, दो बाबा, थोड़ी सी पाँवों की धूली दो। रसिक आगे बढ़ाया। जीवन भर स्त्री को उसने प्यार नहीं दिया, भोजन वस्त्र नहीं दिया, कोई खोज खबर नहीं ली। अब मृत्यु काल में उसे केवल थोड़ी सी पद धूलि देते समय वो रो उठा। राखाल की माँ बोली, ऐसी सती लक्ष्मी ब्राह्मण कायस्थों के घर में न जन्म लेकर हम दूल्हों के घर में क्यों जन्मी? अब तो उसकी गति सुधार दो बेटा। कंगाली के हाथ से अग्नि पाने के लोभ में उसने अपने प्राण दे दिए हैं।
अभागी के अभाग्य के देवता ने परोक्ष में बैठकर क्या सोचा था पता नहीं, पर बालक कंगाली की छाती में वो बात तीर की भांति बिंध गई। उस दिन दिन का समय तो कट गया, पहली रात भी कट गई, परंतु सवेरे के लिए कंगाली की माँ और प्रतीक्षा कर नहीं कर सकी। कौन जाने इतनी छोटी जाति के लिए भी स्वर्ग के रथ की व्यवस्था है अथवा नहीं, अथवा अंधेरे में पैदल ही उन्हें जाना पड़ता है। परंतु ये समझ में आ गया कि रात पूरी समाप्त होने से पहले ही उसने इस दुनिया को त्याग दिया। झोपड़ी के आंगन में एक बेल का पेड़ है। कहीं से कुल्हाड़ी लाकर रसिक ने चोट की अथवा नहीं की, परंतु जमींदार का दरबान कहीं से दौड़ा चला आया और उसके गाल पर तड़ाक से एक चांटा कस दिया। फिर कुल्हाड़ी छीनता हुआ बोला, बेटा ये क्या मेरा अपना पेड़ है जो काटने लग गया? रसिक गाल पर हाथ फेरने लगा। कंगाली रोता हुआ सा बोला, वाह, ये तो मेरी माँ के हाथ का लगाया हुआ पौधा है दरबान जी। पिताजी को तुमने खामख्वाह क्यों मारा? हिंदुस्तानी दरबान तब उसे भी एक गाली देकर मारने चला, परंतु वो अपनी मरी हुई माँ की मृत देह के स्पर्श किए हुए बैठा था, अतः अशौच के भय से उसके शरीर पर हाथ नहीं मारा। शोरगुल से एक भीड़ जमा हो गई। किसी ने भी इस बात से इनकार नहीं किया कि बिना आज्ञा लिए रसिक का पेड़ काटना कठिन नहीं था। वे सब फिर दरबान जी के हाथ पांव जोड़ने लगे कि कृपा करके उसे हुक्म दे दें। कारण बीमारी के समय जो कोई देखने आया था, कंगाली की माँ उसी का हाथ पकड़कर अपनी अंतिम अभिलाषा व्यक्त कर गई थी। दरबान भुलावे में आ जाने वाला पात्र नहीं था। उसने हाथ हिलाकर कहा, यह सब चालाकी मेरे सामने नहीं चल सकती है। जमींदार स्थानीय व्यक्ति नहीं थे। गांव में उनकी एक कचहरी है। गुमाश्ता अधर राय उनके कारिंदे हैं। सब लोग जिस समय दरबान के समीप व्यर्थ अनुनय विनय करने लगे, कंगाली ऊर्ध्व श्वासें लेकर दौड़ता हुआ एकदम कचहरी वाले मकान में जा उपस्थित हुआ। उसने लोगों के मुंह से सुना था कि पियादे लोग घूस लेते हैं। उसे निश्चित विश्वास हो गया है कि इतने बड़े असंगत अत्याचार की बात यदि मालिक को बता दी जाए तो इसका कोई प्रतिकार हुए बिना न रहेगा। हाय रे अबोध, बंगाल के जमींदारों और उनके कर्मचारियों को जानता ही नहीं था। सद्य मात्रहीन बालक शोक तथा उत्तेजना से उद्भ्रांत होकर एकदम ऊपर चढ़ता चला आया। अधर राय हाल ही में संध्या पूजा तथा थोड़ा बहुत जलपान करने के बाद बाहर आए थे। विस्मित और क्रुद्ध स्वर से बोले, क्या है रे? मैं कंगाली हूँ, दरबान ने मेरे पिता को मारा है। ठीक किया, अभागा लगान नहीं देता है शायद। कंगाली बोला, नहीं बाबूजी, पिताजी पेड़ काट रहे थे, मेरी माँ मर गई हैं। कहते कहते वो अपना रुदन और नहीं रोक सका। सवेरे के समय इस रोने धोने से अधर अत्यंत खींच उठे। लड़का मुर्दे को छूकर आया है, क्या पता यहाँ भी कुछ छूछा न दिया हो। धमकाते हुए बोले, माँ मर गई है तो नीचे जाकर खड़ा हो। अरे कौन है रे? इस जगह थोड़ा सा गोबर पानी डाल दो, किस जाति का लड़का है तू? कंगाली ने भयभीत हो आंगन से उतरकर खड़े होकर कहा, हम लोग दूल्हे हैं। अधर ने कहा, दूल्हे? दूल्हे के मुर्दे के लिए लकड़ी का क्या होगा, सुनूं तो?
कंगाली बोला, माँ मुझे अग्नि देने के लिए कह गई हैं। आप पूछ लीजिए ना बाबूजी, माँ तो सभी से कह गई हैं, सभी ने इस बात को सुना है। माँ की बात कहते समय उनके बार बार के अनुरोध उपरोध के तुरंत ही याद आ जाने से उसका कंठ मानो रुलाई के कारण फट पड़ने लगा। अधर ने कहा, माँ को जलाना चाहता है तो पेड़ के दाम पाँच रुपये ला ला सकेगा? कंगाली जानता था यह संभव है। उसका कफन खरीदने के लिए मूल्य के रूप में उसके भात खाने की पीतल की थाली को बिंदु की बुआ एक रुपये में गिरवी रखने गई है। इसे वो आंखों से देख आया है। उसने गर्दन हिलाई, बोला, नहीं। अधर ने मुंह को अत्यंत विकृत बनाते हुए कहा, नहीं तो माँ को ले जाकर नदी के बहाव में बहा दे। किसके पेड़ पर तेरा बाप कुल्हाड़ी चलाने जा रहा है पाजी, अभागा बदमाश? कंगाली बोला, वो हमारे आंगन का पेड़ है बाबूजी, वो तो मेरी माँ के हाथों का बोया हुआ है। हाथ का बोया हुआ पेड़ है। पांडे, इस सुअर को गर्दनिया मार कर बाहर निकालो। पांडे ने आकर उसे धक्का दिया एवं ऐसी बातें कहीं जिन्हें केवल जमींदार के कर्मचारी ही कह सकते हैं। कंगाली धूल झाड़कर उठ खड़ा हुआ। उसके बाद धीरे धीरे बाहर निकल गया। क्यों उसने मार खाई, उसका क्या अपराध था? लड़का इसे सोच भी नहीं पाया। गुमाश्ते के निर्विकार हृदय में दाग तक नहीं पड़ा। पढ़ने पर ही नौकरी उसे नहीं मिलती। बोला, परेश देख तो इस बेटा का लगान बाकी पड़ा है कि नहीं, हो तो इसका जाल वाल जो कुछ हो छीन कर रख लेना, अभागा भाग के जा सकता है। मुखर्जियों के घर पर श्राद्ध के दिन के बीच में केवल एक दिन बाकी है। समारोह का आयोजन गृहिणी के उपयुक्त होने का प्रयत्न हो रहा है। वृद्ध ठाकुरदास स्वयं ही देखरेख करते घूम रहे हैं। कंगाली ने आकर उनके सामने खड़े होकर कहा, पंडित जी मेरी माँ मर गई हैं। तू कौन है, क्या चाहता है तू? मैं कंगाली हूँ, माँ कह गई है उसे अग्नि देने के लिए। तो दे ना। कचहरी की घटना इस बीच सबके मुंह से प्रचारित हो चुकी है थी। एक आदमी ने कहा, उसे शायद एक पेड़ चाहिए। यह कहकर उसने घटना बता दी। मुखोपाध्याय ने विस्मित और विरक्त होकर कहा, सुनो इसकी बातें, हमें कितनी लकड़ी की ज़रूरत है, कल के बाद परसों श्राद्ध है, जा जा, यहाँ कुछ नहीं होगा, यहाँ कुछ नहीं होगा। यह कहकर अन्यत्र चल दिए। भट्टाचार्य महाशय समीप ही बैठे हुए फर्द बना रहे थे। वे बोले, तेरी जाति में कहाँ कोई जलाया जाता है रे, जा उसके मुंह में थोड़ी सी आग रख, नदी की धार में मिट्टी दे देना। मुखोपाध्याय महाशय का बड़ा लड़का व्यस्त भाव से इस ओर से कहीं जा रहा था। उसने कान खड़े होकर कुछ सुनते हुए कहा, देखते हैं भट्टाचार्य महाशय, ये सब बेटे ब्राह्मण कायस्थ हो जाना चाहते हैं।
कहकर काम की जल्दी में चला गया। कंगाली ने और प्रार्थना नहीं की। इन दो घंटों के अनुभव से वो जैसे एकदम बूढ़ा हो गया था। चुपचाप धीरे धीरे वो अपनी मरी हुई माँ के पास जा उपस्थित हुआ। नदी की धार के पास गड्ढा खोदकर अभागी को सुला दिया गया। राखाल की माँ ने कंगाली के हाथ में पुआल की आटी जलाकर दे दी। उसी हाथ से माँ के मुख को स्पर्श करवा कर हटवा दिया। तदुपरांत सबने मिलकर मिट्टी से ढककर कंगाली की माँ के अंतिम चिन्ह तक को समाप्त कर दिया। सब अपने कामों में व्यस्त हो गए, परंतु उस पुआल की आटी से जो थोड़ा धुआं निकलकर आकाश की ओर उठ रहा था, उसकी ओर अपलक नेत्रों से देखता हुआ कंगाली स्तब्ध खड़ा हुआ था। अभी आप सुन रहे थे शरतचंद्र चट्टोपाध्याय जी की लिखी हुई उनकी एक प्रसिद्ध कहानी अभागी का स्वर्ग। स्वर दिया था मैंने, यानी सीमा सिंह।